जय श्री राम। कैसे हैं आप? ईश्वर से यही कामना है आप हमेशा खुश रहें, तंदुरुस्त रहें और बड़ों का आशीर्वाद आपको बहुत सारा मिलता रहे। आप और आपका परिवार हमेशा खुश रहे, यही मैं ईश्वर से कामना करती हूँ। आज मैं आपको ना एक बहुत ही अच्छा उपाय बताने के लिए आई हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले मैं कहना चाहूँगी, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब करें, बेल बटन को ज़रूर दबाएँ। वीडियो आपको अच्छी लगती है तो शेयर लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप खुश रहें, यही मैं ईश्वर से कामना करती हूँ। आज का जो वीडियो है वो बहुत अच्छा है। आपके काम नहीं हो रहे हैं, बहुत उपाय कर लिए लेकिन कुछ भी रिज़ल्ट नहीं मिल रहा है। कोई हमने कार्मिक अकाउंट हमारे साथ में जुड़ गए हैं, कोई हमने आ, नहीं भी चाहते हुए भी कोई भी हमने अगर कोई गलत कर्म कर दिया है जिसकी वजह से हम उसकी वजह से हम बहुत ज़्यादा परेशान हैं, किसी भी तरीके का जाने अनजाने आपसे कोई गलत काम हो गया है, कहते हैं इस व्रत को करने से आपकी जो भी मनोकामना होती है, जो भी आपसे गलतियां हुई हैं वो ख़त्म होती हैं और आपको उसका मतलब उस व्रत का फल भी आपको बहुत अच्छा मिलता है। तो जानते हैं ऐसा कौन सा व्रत है? बुधवार वाले दिन, जिस दिन अष्टमी, शुक्ल पक्ष की अष्टमी बुधवार को पड़ती है, उस दिन से आपने ये व्रत करना है। और इस व्रत के अंदर कोशिश यही करें कि हरी चीज़ों का आप दान कर दें और साथ में आपने ये व्रत रखना है। सात व्रत रखने हैं। आठवां व्रत के अंदर आपने आप आपने उद्यापन करना है। लेकिन ये ध्यान रखना है, जो भी आपकी अष्टमी, जो भी आपका बुधवार का व्रत होगा उस दिन अष्टमी होनी चाहिए। वो शुक्ल पक्ष की हो, लेकिन शुक्ल पक्ष से आपने स्टार्ट करना है। वो बाद में शुक्ल पक्ष के अंदर आती है या अंधेर पक्ष के अंदर आती है, मगर वो मान्य रहेगी। मगर अष्टमी बुधवार जो है, अष्टमी वाले दिन बुध बुधवार जो है अष्टमी वाले दिन ही हो, तभी आप ये व्रत करें। आप ये करके देखिएगा, इतना चमत्कार है इस व्रत के अंदर। कहते हैं अगर हमने कुछ जाने अनजाने कोई ऐसा बुरा कर्म भी किया है तो उसकी भी माफ़ी मिल जाती है। वैसे तो हमें करना ही नहीं चाहिए, लेकिन जाने अनजाने अगर हो गया है तो वो भी ख़त्म हो जाता है। और साथ में हमारे जो रास्ते रुके हुए थे, बिज़नेस के रास्ते या जॉब के रास्ते या शादी के रास्ते, कुछ भी अगर जो भी रुका हुआ था वो ठीक होना शुरू हो जाता है। आज के लिए बस इतना ही। खुश रहिए, तंदुरुस्त रहिए, बड़ों का आशीर्वाद आपको हमेशा मिलता रहे, यही मैं ईश्वर से कामना करती हूँ। जय श्री राम।